जय श्री राम भक्तों, मैं अजय महाराज। आज का विषय है पूजा करते समय नींद आना एवं आंसू आने का क्या रहस्य है। यह वीडियो आपके लिए अत्यंत लाभकारी सिद्ध होगा। मेरा आपसे अनुरोध है, कृपया इस वीडियो को शुरू से अंत तक अवश्य देखें, वह लाभ उठाएं। देखिए, हमारे पास अनेकों भक्तों के फोन कॉल्स आए हैं, मैसेजेस आए हैं और उन्होंने हमसे पूछा है कि महाराज जी, पूजा के समय हमारे आंखों में आंसू आते हैं एवं नींद आने लगती है, कई बार तो नींद आ जाती है। इसका क्या मतलब होता है, क्या रहस्य है, क्या ये शुभ है या अशुभ है, इसके क्या संकेत हैं। देखिए, ब्रह्मांड के प्रारंभ में सबसे पहले शिवलिंग की उत्पत्ति हुई थी और शिवलिंग ही प्रकट हुआ था। ये संपूर्ण ब्रह्मांड, इसके स्वामी भगवान शिव हैं और सभी देवी देवता, सभी प्राणी मात्र उन्हीं से जन्मे हैं, उन्हीं का अंश है। इस ब्रह्मांड के संपूर्ण कण कण में भगवान शिव हैं। जब आप अपने पूजा पर बैठते हैं और श्रद्धा भक्ति से, संपूर्ण समर्पण भाव से, पूरे मन से जब आप अपनी पूजा संपन्न करते हैं तो अनेकों बार ऐसा होता है कि आपके आंखों में आंसू आ जाते हैं एवं नींद आने लगती है और कई बार नींद आ जाती है। ये लक्षण क्यों होते हैं, आज हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। देखिए, जब आप पूजा करते हैं संपूर्ण भक्ति भाव से, पूरे मन से, समर्पण से, तब आपके आसपास और आपके शरीर में भगवान की सकारात्मक ऊर्जा का संचरण होने लगता है और आपकी आत्मा का ईश्वर से जुड़ाव होने लगता है। देखिए, अगर आपके आंखों में आंसू आते हैं और नींद आती है तो इसके प्रमुख जो संकेत हैं वो आप ध्यान से सुनिए। नंबर एक, अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आप यकीन मानिए आपकी आत्मा का ईश्वर से मिलन हो चुका है। मतलब आपकी आत्मा का जुड़ाव हो चुका है अपने इष्ट देव या अपने ईश्वर से। नंबर दो, आपकी प्रार्थना का पूरा फल आपको प्राप्त होने वाला है। नंबर तीन, जब आपके पूजा के वक्त आंखों में आंसू आते हैं तो इसका मतलब आपका जो मन है और अंतःकरण है वो बहुत तेजी से शुद्ध होने लगा है। आपका मन अशुद्धि, अशुद्धियों से दूर होने लगा है, उसमें शुद्ध विचार एवं सकारात्मक ऊर्जा का संचरण होना प्रारंभ हो गया। नंबर चार, जब आपको पूजा के वक्त नींद आती है तो इसका मतलब है कि आपके इष्ट देव या आपके देव आपसे अत्यंत प्रसन्न है। अब आपके जीवन में कष्टों का अंत होने वाला है। नंबर पांच, जब आपकी आंखों में आंसू आते हैं, नींद आने लगती है, तो इसका मतलब आपकी पूजा स्वीकार हो रही है। आपकी बात, आपके मन की बात आपके इष्ट देव तक पहुंच रही है और वो उसको सुन रहे हैं। नंबर छह, अगर पूजा के समय आपको नींद आए और आंसू आए तो आपके इष्ट देव आपको अपना आशीर्वाद और अंश प्रदान करने वाले हैं। ये प्रमुख लक्षण हैं, ये प्रमुख बातें हैं जो आपके साथ निकट भविष्य में अवश्य होंगी और बहुत ही जल्द आपका जीवन बदलने वाला है। आप बहुत ही जल्द नई नई ऊंचाइयों पर पहुंचने वाले हैं। आपको जीवन में अनेकों सुखों की प्राप्ति होने वाली है। मेरा आपसे अनुरोध है, कृपया आप इन बातों से बिल्कुल ना घबराएं, बल्कि प्रसन्न हों और अपनी नित्य पूजा में लगे रहें। मैं आपसे अनुरोध करता हूं, कृपया आप अपने इस प्रिय चैनल adventures of cosmic energies को शेयर करें, लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब अवश्य करें और आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए ऑल बेल आइकन के बटन को भी दबाएं। आज का ये वीडियो हम यहीं समाप्त करना चाहेंगे। जय श्री राम।